नमस्ते और ओम शांति आप सब श्रोताओं को आपका स्वागत है आपके ही channel seek the soul the truth lies within में। और जो लोग इसको फ़र्स्ट टाइम सुन रहे हैं, उनके लिए डिस्क्रिप्शन में इंस्टाग्राम में लिंक दिया है यूट्यूब चैनल का, जहाँ पर जाकर के आप डाइट प्लान जहाँ पर जाकर के आप फ्लेक्सिबिलिटी चेयर पे बैठकर कैसे आसन कर सकते हैं फ्लेक्सिबिलिटी के, कैसे रिलैक्स कर सकते हैं अपने आप को पेरेंटिंग के बारे में, आप अपने लाइफ में पॉजिटिव कैसे रहें डिप्रेशन को कैसे हटाएँ, बहुत सारे टॉपिक्स 300-400 वीडियोस बना चुका हूँ, उनमें आप जा करके चेक कर सकते हैं। अगर आपको अच्छे लगे वो सारे के सारे, औरों के साथ भी शेयर करें और अपने जीवन को भी परिवर्तन करें, औरों को भी मदद करें। तो आज के 216वें दिन के ईश्वरीय वरदान में परमात्मा हमें आज अटैचमेंट मतलब कि मोह से छुटकारा दिलवाने के तरीके बताते हैं। तो परमात्मा कहते हैं, देखें। बाबा कहते हैं, सूक्ष्म संकल्पों के बंधन से भी मुक्त। सूक्ष्म संकल्प बिल्कुल महीन धागे होते हैं मन में, हमें पता भी नहीं होता कि हम इनसे अटैच्ड हैं। हमारा इन चीज़ों से मोह नहीं, ये तो मैं यूज़ करता हूँ, नहीं उससे ऐसी बात कर लेता हूँ फ़ोन पे, मेरे कोई अटैचमेंट नहीं उससे, मेरे कोई मोह नहीं है, कोई प्यार नहीं है ऐसा। हाँ बस एक दूसरे को, लेकिन बहुत महीन धागे होते हैं। परमात्मा कहते हैं वो हमें आगे बढ़ने नहीं देते हैं। कुछ उदाहरण भी देखेंगे। तो सूक्ष्म संकल्पों के बंधन से भी मुक्त बन ऊँची स्टेज का अनुभव करने वाले निर्बंधन भवा। ऊँची स्टेज मतलब कि आप फ्री फील करोगे। फ्री मतलब फरिश्ता जैसा हल्का, जो कि अपने कार्य में आगे बढ़ रहा है जीवन में। नहीं तो अगर इस जन्म में आपने कार्य पूरा नहीं किया तो एक और जन्म लेना पड़ेगा आपको। क्यों? अगर आप अटैचमेंट में अपने सारे कार्य पोस्टपोन कर देते हो, आप किसी कार्य के लिए इस धरती पर आए हो, कुछ कार्य करने के लिए आए हो, लेकिन आपने किसी और के कारण वो सारी चीजें पोस्टपोन कर दी, मोह के कारण। फिर आपने कंप्लेन किया, उनके कारण मैं आगे बढ़ नहीं पाया, बढ़ नहीं पाई जीवन में, उनके कारण मैंने ये सैक्रिफाइस किया। परमात्मा कहते हैं फिर से जन्म लेना पड़ेगा। तो आगे बढ़ के देखते हैं परमात्मा कहते हैं, जो बच्चे जितना निर्बंधन है उतनी ऊँची स्टेज पर स्थित रह सकते हैं। ऊँची स्टेज मतलब कि वो अपने कार्य को पूरा करते करते जा सकते हैं आगे, और उनके मन में भी शांति रहेगी, स्ट्रेस नहीं रहेगा, अटैचमेंट नहीं रहेगी, उनको डिप्रेशन नहीं होगा। बहुत सारी चीज़ें होती हैं जो कि नहीं होंगी। एक्सप्लोर करते हैं। इसलिए चेक करो कि मनसा वाचा व कर्मणा में कोई सूक्ष्म में भी धागा जुटा हुआ तो नहीं है। हम कहते हैं नहीं नहीं, मेरा तो कोई ऐसा कोई है नहीं, मेरा किसी इस व्यक्ति के साथ में अटैचमेंट नहीं है। फिर क्या करें, मेरे बच्चे हैं, करना तो पड़ेगा। क्या करें, माता पिता हैं, सेवा तो करनी पड़ेगी। क्या करें, जॉब है, नौकरी है, करना तो पड़ेगा। परमात्मा कहते हैं कि आप इसको भारीपन में मत लाओ। बच्चे हैं, किसके बच्चे हैं? मेरे नहीं, परमात्मा पिता के बच्चे हैं। तो कौन उनकी देख रेख करेगा? वो करेंगे। और अगर करवानी होगी तो मेरे द्वारा करवाएँगे ना, कि मैं कर रही हूँ सेवा उनकी, कि क्या मैं कर रहा हूँ उनकी सेवा बच्चों की।
पेरेंट्स हैं, परमात्मा के बच्चे हैं वो भी। मेरे पेरेंट्स हैं, परमात्मा के बच्चे हैं, लेकिन उनकी संभाल कौन करेगा? परमात्मा पहले आते हैं, फिर मैं आता हूँ। मैं अगर सारा ठेका अपने ऊपर ले लूँ तो मैं गलत कर सकता हूँ, लेकिन परमात्मा कभी गलत नहीं कर सकते। तो अगर मैंने अपने आप को भगवान समझ करके सारा सबका ठेका ले लिया तो मैं भारी स्ट्रेस मुझको, डिप्रेशन मुझको, परमात्मा के ऊपर नहीं छोड़ा, बुद्धि भारी, बुद्धि गलत डिसीजन लेती है, चाहे वो बच्चों के मामले में हो, चाहे फैमिली के मामले में हो, चाहे अपने वाइफ के मामले में, अपने हस्बैंड के मामले में, आप हल्के हो जाएँ, इन बंधनों को छोड़ दें। ये छोटी छोटी चीज़ें कहना कौन करेगा मेरे बिना। कभी कभी हमारे अंदर कुछ कलाएँ होती हैं जिसके कारण कि हम क्या करते हैं, अपनी वाइफ को मदद कर पाते हैं, अपने हस्बैंड को मदद कर पाते हैं, या अपने पेरेंट्स को मदद कर पाते हैं, अपने भाई बहनों को मदद कर पाते हैं, और वो कहते हैं वाह वाह तुम्हारे बिना तो ये काम हो ही नहीं सकता था। फिर हम सोचते हैं अरे इन्होंने ये काम, ये आगे कर रहे हैं काम, ये मेरे बिना कैसे कर रहे हैं? ये भी क्या हो गया? अटैचमेंट। अरे मेरे बिना कर लिया ये काम, अटैचमेंट। ये मेरे बिना कर नहीं सकते हैं काम, मेरे को हमेशा हाजिर होना पड़ता है। तो हम बहुत सारी चीज़ें पोस्टपोन कर देते हैं, बहुत सारी चीज़ें हम हम अपनी लाइफ में रोक देते हैं, आगे नहीं बढ़ते हैं। सैक्रिफाइस जिसको हम कहते हैं, परमात्मा कहते हैं सैक्रिफाइस नहीं है वो वो अटैचमेंट है। फिर कभी कभी जैसे दार्जिलिंग जैसे शहर में एक छोटी सी बात बताता हूँ आपको, जो लड़के लड़की आपस में रिलेशनशिप में आ जाते हैं, जिसको हम बॉयफ्रेंड गर्लफ्रेंड कहते हैं। कुछ लोग तो ऐसे भी डिसीजंस बनाते हैं कि उनकी उनका स्कूल खत्म हुआ, कॉलेज जाना है तो कॉलेज बैंगलोर जा रहे हैं, दिल्ली जा रहे हैं, तो जो बॉयफ्रेंड है या गर्लफ्रेंड है वो सैक्रिफाइस करके बॉयफ्रेंड के साथ में रहने के लिए या गर्लफ्रेंड के साथ में रहने के लिए अपने जो कॉलेज में जाना चाहिए था उसको छोड़ करके उसके कॉलेज में जा करके दाखिला लेते हैं ताकि वो पास पास रह पाए। क्या है वो? इनसिक्योरिटी है कि प्यार है? अटैचमेंट है कि अपनी लाइफ की जो पटरी है उसके ऊपर से ट्रेन को हटा दिया और दूसरी पटरी पर डाल दिया। क्या आप सुखी रह पाओगे? आप शांत रह पाओगे? खुश रह पाओगे? नहीं। और वो रिलेशनशिप ज़्यादातर टूट जाते हैं, लंबे नहीं चलते हैं। तो वो सैक्रिफाइस तो सैक्रिफाइस लगा, हो कितना प्यार है, अरे कितना प्यार है उनके बीच में, ये तो लोग कहते हैं, लेकिन वो लंबे नहीं चल पाते हैं। आप जब तक अपना रोल पूरा नहीं करोगे आप खुश नहीं रहोगे। और आप अगर सैक्रिफाइस करके आगे जाओगे कह करके मेरे बिना, उनके बिना मैं, अटैचमेंट, तो परमात्मा कहते हैं महीन धागे हैं। फिर जब आप जाओगे, अगर वो आपके अनुसार नहीं चले, वहां पे जाकर के चेंज हो गए वो इंसान, फिर आप कहोगे मैं तो सब कुछ छोड़ के आई थी, मैं तो सब कुछ छोड़ के आया था, तो आपके लिए आपने ऐसे क्यों कर दिया मेरे साथ में? परमात्मा कहते हैं कि ये महीन धागे हैं, अपने छोटी छोटी चीज़ें, तो ये उदाहरण दिए हैं, बहुत सारी चीज़ें ऐसी लाइफ में जो हम करते हैं, आपको तो पता ही होगा, हर कोई करता है। तो परमात्मा कहते हैं वो आगे बढ़ने नहीं देते, इसलिए चेक करो कि मनसा वाचा व कर्मणा, मन में भी वो थॉट्स ना आए अटैचमेंट के, वाचा में भी ना बोले, हम जैसे बोलते रहते हैं अरे मेरे बिना कैसे कर पाएंगे वो काम, मेरे बिना कैसे कर दिया। वाचा कर्मणा में कभी कभी हम बिना बोले हम करते रहते हैं, हमें पता नहीं चलता कि हम महीन धागों में फंसे हुए हैं। परमात्मा कहते हैं उनको चेक करो, मैं कोई सूक्ष्म में भी धागा जुटा हुआ तो नहीं है, एक बाप के सिवाय और कोई याद ना आए। गॉड को कहते हैं, परमात्मा को कहते हैं मार्गदर्शक। तो परमात्मा कहते हैं, मुझे याद करो, मैं तुम्हें मार्गदर्शन करूँगा। तुम और से अटैच रहोगे तो तुम मेरी दिशा पे नहीं चल पाओगे, मैं तुम्हें गाइड नहीं कर पाऊँगा। तो बंधनों को तोड़ना नहीं है, पर उनको इतना गहराई से जोड़ना नहीं है कि आप छोड़ ही ना पाओ। छोड़ो तो छूटे, लोगों को नहीं छोड़ना है। वो जो सोचते हो, जो बोलते रहते हो, मेरे बिना कैसे करेंगे, अरे मेरे बिना कैसे कर दिया इन्होंने, ये चीज़ों को बोलना छोड़ो ताकि आप अपने आप को मुक्त कर पाओ आगे बढ़ने के लिए। अपनी देह भी याद आई तो देह के साथ देह के संबंध, अगर मैं अपने आप को शरीर समझूं, शरीर के सामने आहूजा नाम है इसके ऊपर, आहूजा के साथ में रिलेटिव्स याद आ गए, फ्रेंड्स याद आ गए, नाम याद आ गया, रंग रूप याद आ गया, धर्म याद आ गया, ये सारी चीज़ें कितनी विस्तार है। परमात्मा कहते हैं कलयुग में विस्तार बहुत ज़्यादा है, इस कारण से एक विस्तार में ही लोग फंसे हुए हैं, आगे बढ़ नहीं पाते, वही भारी कर देता है। इस विस्तार को हटाओ, शरीर को भूलो, आत्मा समझो अपने आप को। शरीर की बातों में आओगे तो मेरा मेरा मेरा, मेरी चीज़ें याद आएंगी। परमात्मा कहते हैं दुनिया, पदार्थ, ये सब याद आना शुरू हो जाएंगे। ये मोबाइल फ़ोन याद आ जाएगा, घर याद आ जाएगा, मेरा मेरा याद आ जाएगा, प्रॉपर्टी याद आएगी, अरे उसको क्या हुआ। कुछ लोग तो शरीर छोड़ते समय, जिसको हम डेथ कहते हैं, मृत्यु कहते हैं, उस समय बोलते हैं अरे मेरे पता है वो गहने वहाँ पड़े हुए हैं, अरे मेरे कपड़े वहाँ पड़े हुए हैं, याद रखना, किसी को और को मत दे देना, उसको मत लेने देना वो कपड़े, हाँ वो गहने वो बिल्कुल नहीं छुएगी। परमात्मा कहते हैं इतना अटैचमेंट। परमात्मा ने ये भी बताया कि अंतमति सोगति, जो मन में लास्ट संकल्प चल रहे होंगे वहीं आपका जन्म होगा। तो कई लोग सोचते हैं कि अरे स्वर्ग पधार के, परमात्मा कहते हैं अंत में क्या संकल्प थे, प्रॉपर्टी याद आई, आजू बाजू ही जन्म लेना पड़ जाएगा फिर से, पुनर्जन्म। संबंधी याद आए, उनके आसपास ही कहीं जन्म लेना पड़ जाएगा, आपको मुक्ति नहीं मिली है। तो इतना साफ रखना है अपने मन को, तभी मुक्ति मिल सकती है। फिर बाबा कहते हैं दुनिया सब एक के पीछे आ जाएंगे, सॉरी, अपनी देह भी याद आई तो देह के साथ देह के संबंध पदार्थ दुनिया सब एक के पीछे आ जाएंगे, एक के एक पीछे याद आते जाएंगे सारी चीजें, इन्हीं से तो मुक्ति चाहिए, यही तो स्ट्रेस क्रिएट करते हैं। फिर बाबा कहते हैं मैं निर्बंधन हूं, यह स्लोगन है, मैं क्या हूं, निर्बंधन हूं। इस वरदान को स्मृति में रख सारी दुनिया को माया की जाल से मुक्त करने की सेवा करो। माया की जाल, माया मतलब क्या है जो नए सुन रहे हैं, माया मतलब धन नहीं, माया मतलब काम, क्रोध, लोभ, मोह, अहंकार, ईर्ष्या, घृणा, नफरत, आलस्य, अलबेलापन। मोह आ गया ना, परमात्मा चाहते कि हम मोह से सबको मुक्त करें। पहले खुद तो मोह से मुक्त हों, तभी तो औरों को हम मोह से मुक्त करा पाए। मेरा धन, मेरी प्रॉपर्टी, मेरे बच्चे, मेरी वाइफ, मेरा हस्बैंड, मेरा मेरा मेरा, ये मेरे शब्द में प्रॉब्लम है। तो परमात्मा कहते हैं सब तेरा तेरा तेरा, तू ही टेंशन ले, मैं मुक्त हो गया। या तो सब परमात्मा तेरा तेरा तेरा, ये भी तेरे, वो भी तेरे, ये सब वाइफ भी तेरी, हस्बैंड भी तेरा, तू उनको संभाल, मैं अपनी डगर पर चला, मैं अपने रास्ते पर चला, ताकि मैं खुश हूं तब मैं और को खुश कर पाऊं। आप भी इसके बारे में सोचिएगा और अगर आपको ठीक लगे तो आप कमेंट डालिएगा नीचे, और इसके साथ में अगर आपके एक्सपीरियंसेस है तो वो भी शेयर कर सकते हैं आप अपने साथ में, और औरों के साथ भी शेयर करें इस वीडियो को अगर आपको अच्छा लगे तो। आज का दिन आपका शुभ हो, आप सुखी रहें, खुश रहें, तंदुरुस्त रहें। ओम शांति।